सबसे पहले नासिर साहब आपके पास आते हुए सवाल ये उठ रहा है, आपने सुना ही है, लोगों को शक है, तमाम ऐसी बातें आ रही हैं।
जी
जो रिया ने इंटरव्यू में कहा है ये उनका वर्जन हो सकता है, सच तो सीबीआई को, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को लग, निकालना है सामने।
जी
नासिर साहब।
जी बिल्कुल। अल्टीमेटली सीबीआई की इंक्वायरी से से सब कुछ मालूम होगा, लेकिन दो तीन बातें रिया के इंटरव्यू जो उन्होंने दी हैं उससे जाहिर होती हैं कि वो एक्चुअली सच हैं कि सुशांत सिंह जी को थोड़े से प्रॉब्लम हो रहे थे, नफ्सियाती प्रॉब्लम होते हैं, हम सबको होते हैं, कुछ लोगों को ज़्यादा हो जाते हैं।
हाँ।
मैंने बहुत से देखे हैं, साठ साल का हो गया हूँ तो जाहिर बात है आपसे ज़्यादा देखे होंगे मैंने। तो ये बात फिर साबित हो जाती है कि जो पहले लोग ऐसा सोच रहे थे कि कुछ नहीं था, डिप्रेशन नहीं था, ये नहीं था, कुछ मतलब ये कि स्मोकिंग का प्रॉब्लम नहीं था, गांजा लेते हैं बहुत सारे लोग लेते हैं ऑल ओवर the world, तो वो चीज़ तो हट गई है। तो अब ये दो चीज दो तीन चीज़ें एक्चुअली आ जाती हैं सामने कि दो सच तो हैं ही हैं। शुरुआत हुई थी कि कंगना रनौत ने जो भी कहा था वो अलग हो गई बिल्कुल। एक बात जिस पे मुझे गुस्सा आता है और मुझे अच्छा नहीं लगता, हालांकि मैं बॉलीवुड से ज़्यादा एक्चुअली जुड़ा हुआ नहीं हूँ, लेकिन फिर भी आ, आ, मतलब ये कि बम्बई हैज़ बीन वेरी मतलब ये कि वेरी काइंड टू मी, तो ये कहना कि ड्रग्स सिर्फ मुंबई में होते हैं और फिर बॉलीवुड में होते हैं, इससे मैं बहुत ही नाराज होता हूँ। बॉलीवुड वाले जो है बड़े सॉफ्ट टारगेट हैं, यानी कि मामूली निशाना नहीं, मतलब मा, आ, मतलब एक मुलायम ये कि निशाना, जिसको आए थप्पड़ मार के चला जाता है।
इजी इजी टारगेट, हाँ
ये सेना, निर्माण सेना, अपना करनी सेना, बात बात पे पंगा लेते हैं और ब्लैकमेल करते हैं, सेट पे आ जाते हैं, मारपीट करते हैं, धमकी देते हैं, तो ये मुझे नहीं अच्छा लगता।
ठीक है। हाँ नासिर साहब, नासिर साहब, जो कुछ रिया ने कहा है उसको आप अंतिम सच मान रहे हैं।
जी हाँ बताइए।
एक सेकेंड सर, इसीलिए काउंटर क्वेश्चन है, उसको आप अंतिम सच बता रहे हैं, आपको लग रहा है कि अब तो सब कुछ आपको पता चल गया है।
जी दो बातें मैं सच मान रहा हूं, दो बातें।
अरे सर तस्वीर दिखाते हैं जरा, वो पोस्ट दिखाइए एक एक करके। आठ जून से, एक सेकंड रुक जाइए,
नहीं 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 नहीं, मैंने मैंने सिर्फ दो बातों की बात कही थी कि उनको उनको डिप्रेशन था, दो बातें कही हैं, ये मत कहिए मैंने नहीं कहा, मेरे मुंह में अल्फाज मत डालिए। दो बातें एक्चुअली जाहिर हो जाती हैं। पंद्रह करोड़ की जो बात थी वो अभी तक नहीं दिखाई दिए कहां गए, क्योंकि अभी तक दिए नहीं गए थे।
ठीक है ठीक है, आपके दो पॉइंट्स इसी पर बातचीत कर रहे हैं, ठीक है, आपके दो पॉइंट्स पर ही बात कर रही हूं, ठीक है।
पंद्रह करोड़ की बात हुई थी अगली फिल्म के लिए, जो मिलेंगे नहीं मिलेंगे
नासिर साहब, उन्होंने कहा कि न सिर्फ उन्हें, आपके इन्हीं दो पॉइंट्स को बात कर रही हूं, ठीक है।
हैं? नहीं, मैं तो आपको दो पॉइंट नहीं, दो पॉइंट तो उनके वैलिड है ना, दो जो चार्जेस हैं, दो चार्जेस उनके वैलिड हैं।
नासिर साहब, नासिर साहब वैलिड तो आप कह रहे हैं ना सर, वैलिड आप कह रहे हैं, ठीक है, आपने कह दिया, आप अब आप रिपीट कर रहे हैं अपने आप को, ठीक है।
उन, भाई सुन तो लीजिए ना भाई, उनके डिप्रेशन की उनके डिप्रेशन की बात जो है जाहिर हो गई है, क्योंकि फेमस Famous psychiatrist from Hinduja hospital ने कहा है कि एक्चुअली सुशांत सिंह उनके पेशेंट थे और उन्होंने देखा था कि सुशांत सिंह को आगे जाके खतरा है, उन्होंने अपनी दवाइयां छोड़ दी थी। दो तीन साइकियाट्रिस्ट थे जो उन पर अटेंड कर रहे थे, उस पर भी बवाल हुआ था, उसको झूठ बोला गया था।
ठीक है, रोशन भिंडर जी इसका जवाब देंगी।
मैं सुशांत सिंह के लिए कोई मतलब ये कि बुराई में नहीं हूं,
ठीक है, ठीक है सर,
मैं सबसे पहले ये कहना चाहूंगी, सबसे पहले मैं ये
जो भी हुआ था हुआ था, अच्छे आदमी थे और अच्छे आदमी रहेंगे,
रोशन भिंडर इसका
कहना चाहूंगी,
लेकिन लोगों को प्रॉब्लम होता है।
जवाब देंगी, रोशन भिंडर इसका जवाब देंगी।
जी बिल्कुल, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगी कि हिंदुजा,
और रोशन रोशन एक सेकेंड, कुछ पोस्ट हम दिखाना चाहते हैं, एक सेकेंड रुक जाइए, कुछ पोस्ट हम दिखाना चाहते हैं।
जी बिल्कुल
आठ जून से लेकर चौदह जून, चौदह जून को भी पोस्ट है riya chakravarti का। वो सभी पोस्ट डेट के साथ हमने डाले हैं, जरा एक बार स्क्रीन पर दिखाइए, फुल स्क्रीन। ये सभी पोस्ट है जो रिया ने डाले थे। ये देखिए आठ जून का पोस्ट है, फुल स्क्रीन दिखाइए।
ठीक
ये आठ जून का रिया का इंस्टा पोस्ट है, जिस दिन वो गई थी सुशांत को छोड़कर। अगला पोस्ट दिखाइए, ये बारह जून का पोस्ट है रिया का, इंस्टा पर पोस्ट है। पता नहीं टीवी स्क्रीन आपके सामने है या नहीं, आ, पर हमारे दर्शक तो देख ही पा रहे हैं। बारह जून का रिया का इंस्टा पोस्ट है। तेरह जून रिया की इंस्टा पोस्ट आप देखिए, इन्होंने ट्विटर पे भी ये फोटो डाली थी और कहा था फाइनली ये जो क्वारंटीन में थी उससे बाहर निकलकर। और ये देखिए आठ जून, ये तमाम जो उनके पोस्ट हैं वही दिखा रहे हैं। एक वीडियो भी है ब्लू ड्रेस में जो उन्होंने डाली है कि मैं शूट मिस कर रही हूं, वो भी अगर आपको मिल जाए तो जरूर हमारे दर्शकों को दिखाइएगा। जवाब दीजिए अब रोशन भिंडर जी उनकी बात का।
जी, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि ये जो कह रहे हैं ना कि रिया की दो बातें, मैं रिया की उस इंटरव्यू की पचास बातें झुटलाना चाहूंगी, एक या दो नहीं।
होता है कि वो कातिल है, अगर वो पोस्ट कर रही है तो क्या हो गया, छोड़ के चली गई थी। सुशांत सिंह और उनके बीच में दरार आ गई थी, वो छोड़ के चली गई थी।
देखिए पहले मुझे बात करने दीजिए, let me talk.
Roshan Bhinder.
पहली बात पहली बात तो मैं ये कहना चाहूंगी कि वो लड़की जो ये कहती है कि मैं उससे प्यार करती हूँ, प्यार करती थी और उस जैसा इंसान कोई और है नहीं, ये उसने इंटरव्यू में कहा है।
ठीक है, कीजिए।
और वो लड़की उसे डिफेम कर रही है, वो इंसान जो आज इस दुनिया में नहीं है उसे बदनाम कर रही है। तू है ऐसी लड़की पे, अगर तू प्यार करती तो उसे बदनाम नहीं करती दुनिया के सामने।
नहीं, बदनाम नहीं कर रही, रॉन्ग।
एक मिनट मुझे कहने दीजिए आप पहले। बदनाम ही कर रही है। वो ये कह रही है कि वो डिप्रेशन में था, वो ये कह रही है कि वो क्लॉस्ट्रोफोबिक था।
ओके,
जो लड़का प्लेन उड़ाता है, जो लड़का नासा के कैप्सूल के अंदर जाके वक्त बिता के आता है, नासा के कैप्सूल के अंदर जाना it's not easy एक आम आदमी के लिए, too shocking, but he has gone inside, there is a proof, there are videos of it where he has enjoying the whole moment.
हाँ था, प्लेन नहीं उड़ाता था,
वो पूरा वक्त अंदर एंजॉय कर रहा है, वो प्लेन को उड़ा रहा है खुशी से।
तो इससे क्या जाहिर होता है आप ये बताइए ना, इससे क्या जाहिर होता है ये बताइए ना, आप ये बताइए ना, इससे क्या जाहिर इससे क्या जाहिर होता है,
इससे ये पता चलता है कि इससे ये जाहिर होता है कि riya chakravarti का ये कहना, आप मुझे बोलने देंगे, riya chakravarti का ये कहना कि उसे फ्लाइट में बैठने से डर लगता था, बुलशिट।
बोलिए।
अगर उसे फ्लाइट में बैठने से डर लगता था तो वो प्लेन कैसे उड़ाता है?
नमस्कार, मैं हूं anjana om kashyap. हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।